दोस्तों, आज की कहानी है काश मम्मी जी आप मेरे चेहरे की उदासी पढ़ पाती। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। सारे घर में बहुत चहल पहल थी, हर तरफ खुशी का माहौल था। कहीं बच्चों का झुंड इकट्ठा हुआ जा रहा था तो कहीं बड़े बुजुर्गों का महफिल जम रहा था। घर की सारी औरतें हंसी ठिठोली करते हुए घर का सारा काम निपटा रही थी, क्योंकि आज लोहड़ी का पर्व पर्व था। जसमीत उनकी मम्मी जी शरणजीत जी अपने घर में लोहड़ी का फंक्शन रखी थी, जिसकी तैयारी में जसमीत और सुबह से लगी हुई है। सारी तैयारियों में, क्योंकि जसमीत घर की बहू है, सासू माँ शरणजीत जी जी और उनका पति सुखविंदर जी, उसके अलावा जसमीत के दो बच्चे और पति मनिंदर जी घर में, उसके अलावा एक मेड भी रहती है। घर का साफ सफाई करने के लिए रसोई का काम और घर के सारे काम देखने की जिम्मेवारी जसमीत की। जैसे जैसे सासू माँ उसे बोलती करने को वह करती रहती। आज भी जसमीत सुबह बहुत ठंड होने के बावजूद भी जल्दी उठ जाती, सारे काम फिनिश करके ब्रेकफास्ट बनाने की तैयारी में लग जाती। आज मम्मी जी ने छोले भटूरे बनाने को बोली थी। छोले भटूरे की महक से घर के सारे लोग आज जल्दी ही नाश्ता करने बैठ जाते। जैसी जसमीत नाश्ता करने जा रही थी कि तभी उनकी दोनों ननद जपनीत और जस्सी लोहड़ी का पर्व मनाने अपने भाई भाभी के घर पहुंच जाती। इसी बहाने माँ पापा से भी मिलने का अवसर मिल जाता। अपनी दोनों ननद को आते देखकर जसमीत नाश्ता थोड़ी देर के बाद करने का मन बनाती। अपनी दोनों ननद की आप भगत में लग जाती है। चाय कॉफी और नाश्ता करवाते करवाते काफी समय हो जाता है। जैसे ही नाश्ता करने बैठने वाली थी कि तभी उसका फोन बजने लगता है। फोन उसके घर से था। जसमीत की माँ का नंबर देखती फोन उठा लेती है। हेलो माँ, प्रणाम, आप कैसी हो? जसमीत बेटा मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम कैसी हो ये बताओ। माँ मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आपको लोहड़ी पर्व की ढेर सारी बधाइयाँ, बहुत बहुत खुश रहो। जसमीत बेटा तुम्हें भी लोहड़ी ढेर सारी बधाइयाँ। जी मम्मी जी आपने इस समय फोन किया। हाँ जसमीत बेटा, तुमसे मिले हुए बहुत दिन हो गया और आज मैं चाह रही थी तुम और दामाद जी अपने बच्चों के साथ शाम को थोड़ी देर के लिए मुझसे मिलने आ जाओ। मेरा जी बहुत घबरा रहा, तुम्हारे पापा जी की तबीयत भी कुछ गड़बड़ लग रही है। तुम आ जाओगी थोड़ी देर के लिए भी तो बहुत अच्छा लगेगा, खासकर तुम्हारे पापा को। माँ आज लोहड़ी पर्व है और शाम को मम्मी जी घर में पार्टी रखी है, बहुत सारे घर में इकट्ठा हो रहे हैं। मेरा आना थोड़ा मुश्किल है माँ, लेकिन मैं फिर भी मम्मी जी और अपने पति से बात करने की कोशिश करूंगी। वैसे पापा जी को क्या हो गया है अचानक? हाँ बेटा जरूर कोशिश करना, आज तुम्हारी बहुत याद आ रही है। देखो ना तुम्हारे पापा जी आजकल मेरी बात ही नहीं सुनते, ठंडी इतनी बढ़ गई, अपना ख्याल खुद नहीं रखते, सुबह सुबह ठंडी में मॉर्निंग वॉक के लिए निकल जाते, कम से कम अब तो अपनी उम्र का लिहाज करें, अपना केयर खुद कर ले। जसमीत बेटा यदि तुम आ जाओगी तो तुम्हारे पापा को भी बहुत अच्छा लगेगा। तुम्हारे पापा तुम्हारी बात सुनने के अलावा किसी और का सुनते कहाँ हैं। ओके माँ, मैं पूरी कोशिश करूँगी, सारा तैयारी करने के बाद मम्मी जी से पूछ कर आ जाऊंगी, आप चिंता मत करो। अभी मैं फोन रखती हूँ, घर पर बहुत सारा काम है। अपनी माँ से बात करने के बाद जसमीत बहुत उदास हो जाती हैं। अचानक पापा जी की तबीयत को क्या हो गया, ऐसे समय में क्या मुझे मम्मी जी मायके जाने का ऑर्डर देगी भी या नहीं, मन ही मन सोच में डूब जाती है। फिर उठकर उदास मन से नाश्ता फिनिश करती है। सब लोग हंसी मजाक में इतने व्यस्त है कि जसमीत की उदासी किसी को नहीं दिख रही थी। उधर मम्मी जी कुछ ना कुछ काम बताती जा रही थी, काम होते का नाम खा खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था। इसी बीच दो मिनट का समय निकालकर जसमीत अपनी सासू माँ से बात करती, अपने पापा की तबीयत के बारे में बताती हैं। शरणजीत ही थोड़ा सा अफसोस जताते हुए कहती हैं, ठीक है ठीक है, समय निकाल कर थोड़ी देर के अपनी माँ से मिलने चली जाना, अपने पापा को भी देख लेना। फिलहाल जल्दी से रसोई घर में जाओ और लंच की तैयारी कर लो। हाँ, अपनी ननद की पसंद का सारा खाना बनाना, बहुत दिनों बाद आई है, उसे अच्छा लगेगा। जी मम्मी जी, उदास मन से जसमीत बोलती है, रसोई के काम में दोबारा लग जाती है। लंच की तैयारी लगभग हो चुकी थी। अब जसमीत को लगा कि उसे थोड़ा समय अपने लिए भी मिल जाएगा अपनी तैयारी के लिए, लेकिन नहीं, कमरे में जाते जसमीत का पति कॉफी का ऑर्डर करता है। प्लीज जसमीत, मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है, मेरे लिए कप ब्लैक कॉफी बनाकर ला दो ना। ना चाहते हुए भी जसमीत दौड़कर रसोई घर में जाती, अपने पति के लिए गर्मा गर्म कॉफी बनाकर ले आती है।
जसमीत को याद आता अपनी माँ की बात अपने पति सतिंदर जी से कहती हैं, सतिंदर जी आज माँ का कॉल आया था, माँ कह रही थी पापा की तबीयत ठीक नहीं, शाम को हम सबको माँ ने अपने घर बुलाए मिलने के लिए और इसी बहाने पापा से भी मिल लूँगी, उन्हें समझा दूंगी, मेरे अलावा किसी की बात नहीं सुनते। सतीधर जी अपने लैपटॉप में बात करते हुए जसमीत की बातें सुन रहे थे। सुनने के बाद कहते, जसमीत आज हमारे घर में लोहड़ी पर्व का फंक्शन होने वाले, मुझे नहीं लगता मम्मी तुम्हें वहां जाने का ऑर्डर देगी, तुम ही सोचो घर में कितने सारे मेहमान आए, तुम्हारा वहां जाना सबको कितना बुरा लगेगा। सतीधर जी मैंने मम्मी जी से मैंने बात कर ली है, मम्मी जी ने कहा सारी तैयारी ख़त्म हो जाने के बाद मैं थोड़ी देर के लिए जा सकती हूँ, लेकिन आप साथ चलोगे तो अच्छा होगा, अपनी गाड़ी से जाकर थोड़ी देर बाद आ जाऊंगी। ओके मैं देखता शाम को क्या होता, अगर फ्री रहूँगा तो कोशिश करूँगा तुम्हारे साथ चलने की। जसमीत को अपने पति की बात सुनकर बहुत बुरा लगता है। मन ही मन सोचती है सिर्फ कोशिश करेंगे, ये नहीं बोल सकता कि हाँ चलूँगा, कितना भी कर लो ससुराल के लिए फिर भी हमारी उदासी इन्हें नहीं दुखती। मैं क्या कोई शौक से जाना चाह रही हूँ अपना मायके, अपने पापा को ही तो देखने जाना है, लेकिन इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मेरे पापा की तबीयत खराब है उसमें भी। उनके अपने चेहरे की उदासी छिपाकर जसमीत दोबारा अपने सारे कामों में लग जाती हैं। अपनी सासू माँ से पूछकर जल्दी जल्दी रात का डिनर की तैयारी में लग जाती हैं। सारा काम करने के बाद सासू माँ के कमरे में जाती हैं। मम्मी जी वह मैं अब थोड़ी देर के लिए जसमीत कुछ कहती उससे पहले मम्मी जी कहती है, बेटा जसमीत मेरे लिए थोड़ा गर्मा गर्म अदरक वाली चाय और पकौड़े बनाकर ला देना, आज मेरा बहुत मन कर रहा है। लेकिन मम्मी जी मुझे कुछ जसमीत बोलती उससे भी उसकी छोटी ननद जो पनीत कहती है, हाँ हाँ भाभी जी आज मेरा भी बहुत मन कर रहा है चाय के साथ गर्मा गर्म प्याज वाले पकौड़े खाने की, प्लीज जल्दी से बनाकर ला दो ना अपने हाथों से। अपनी ननद की बात सुनकर जसमीत चाहकर भी कुछ ना कहती, उदास मन से रसोई घर में जाकर तैयारी में लग जाती हैं। जसमीत को अपने पापा की बहुत याद आ रही थी। जब से उनकी तबीयत खराब की बात सुनी उसे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। जी कर रहा था जल्दी से जाकर उन्हें देख आए।
वहीं खड़ी होकर जसमीत अपनी सासू माँ की ओर देखकर सोचने लगी है, काश मम्मी जी आप मेरे चेहरे की उदासी पढ़ पाती। सुबह से जैसे बोली मैं सारा काम करते जा रही हूँ, ना चाहते हुए भी एक मिनट मैंने आराम नहीं किया, लेकिन जब से माँ मिलने की बात कही तब मम्मी जी ने मुझे अकेले जाने बोल दिया। मेरी बात क्यों नहीं समझ रही मम्मी जी? मेरी माँ क्या सोचेगी? मेरे पापा अब तो सतीधर जी भी बहाने बना देंगे मेरे साथ नहीं जाने के लिए, क्योंकि मम्मी जी का यही ऑर्डर है। जसमीत जल्दी से तैयार होकर अपनी माँ से मिलने उनके घर ओला कैब लेकर चली जाती है। पहुंचती जसमीत की माँ बहुत खुश हो जाती, अपनी बेटी को देखकर गले मिलकर ढेर सारी लोहड़ी पर्व की बधाइयाँ देती है। लेकिन जब उन्हें पता चलता है कि उनका दामाद और बच्चे साथ नहीं आए तो थोड़ी उदास हो जाती हैं। फिर भी अपनी उदासी को छिपाते हुए बेटी के आने पर खुशी जताती है। वहीं जसमीत के पापा जी अपनी बेटी को देखकर उनके शरीर में स्फूर्ति आ जाती है, उठकर वहीं बेड पर बैठ जाते, अपनी बेटी से ढेर सारी बातें करते। उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था जैसे उनकी तबीयत बिल्कुल ठीक हो। जसमीत अपने पिताजी को खुश देखकर बहुत खुश होती हैं। उन्हें समझा बुझा कर वहां से निकल जाती है, क्योंकि मम्मी जी सिर्फ आटा घंटा का समय दी थी। माँ पापा से मिलने के बाद अपने ससुराल वापस भी तो जाना था। रास्ते पर सोचते जा रही थी, हम औरतें का दर्द कोई नहीं समझ सकता, चेहरे पर कितना ही दर्द हो उसे कोई नहीं पढ़ पाता। इसका कारण भी हम खुद ही होते, दर्द के पीछे भी हम मुस्कुराते हैं। दोस्तों ये सच है कि हमारी उदासी कोई नहीं देख पाता। यूं यह कहे कि हम अपनी उदासी को छिपा कर रखने की कोशिश करते, घर की स्थिति को देखते हुए यही सच है ना। आप अपनी राय स्थिति रूप से दे सकते हैं। क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ है कभी आप उदास और आपको कोई समझने वाला नहीं?